Good morning all of you. Here is your new chapter exercise 16. Exercise 16 आपकी ज्योमेट्री की है। 15 एक्सरसाइज आपकी कोर्स में से हट चुकी है, वो आपकी आएगी नहीं, इसलिए हम वो नहीं कर रहे हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज है आपकी एक्सरसाइज 16.1। इस एक्सरसाइज में आपको लाइंस के कॉन्सेप्ट बताए गए हैं। मैंने आपको पहले बताए थे लाइंस कौन-कौन से होते हैं, लाइन, लाइन सेगमेंट और रे। ठीक है, लाइन कौन सी होती है, जो कहीं पे भी एक कोई स्ट्रेट लाइन अगर होती है तो वो आपकी लाइन होती है। ठीक है, है ना, इसके कोई एंड पॉइंट नहीं होते हैं, ये इधर से भी इधर जा सकती है और इधर से भी इधर कितनी भी चल सकती है। ठीक है, लाइन सेगमेंट जो आपका होता है वो फिक्स्ड होता है। ठीक है, कि इतने से इतने मीटर का, तो वो आपका हो गया लाइन सेगमेंट। और रे जो होता है उसका स्टार्टिंग पॉइंट फिक्स होता है बट एंडिंग पॉइंट कोई फिक्स नहीं होता, और एक स्टार्टिंग पॉइंट से कितनी भी रेज बन सकती है। ठीक है, अब नेक्स्ट चीज़ जो हम पढ़ेंगे वो है टाइप्स ऑफ लाइंस। ठीक है, एक होती है इंटरसेक्टिंग लाइन। इंटरसेक्टिंग लाइन कौन सी होती है, जो आपस में एक दूसरे को क्रॉस करती हैं। ठीक है, और पैरेलल लाइंस कौन सी होती हैं, पैरेलल लाइंस वो होती हैं जो कंटिन्यू एक दूसरे के आमने सामने बराबर चलती हैं, उन्हें क्या बोलते हैं, पैरेलल लाइंस। ठीक है, फिर होती है प्रीपेंडिकुलर लाइंस। प्रीपेंडिकुलर लाइंस वो होती हैं जो एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पे काटती है। ठीक है, वो क्या कहलाती हैं, प्रीपेंडिकुलर लाइंस। ठीक है, अब इस एक्सरसाइज में देखो, write the type of the line and lines below them. कौन सी लाइंस हैं ये, ये देखो, ये एक दूसरे को कहाँ काट रही है, बिल्कुल मिड में काट रही है ना, स्ट्रेट पे, बिल्कुल 90 डिग्री एंगल पे, तो ये कौन सी हो गई, प्रीपेंडिकुलर। ठीक है, ये आपस में एक दूसरे को काट रही है, ये कौन सी हो गई, इंटरसेक्टिंग लाइंस। ये आपस में एक दूसरे के इक्वल है, इनको क्या बोल रहे हैं, पैरेलल लाइंस। ठीक है, ये एक सिंगल सिर्फ लाइन है, ये कौन सी लाइन हो गई, स्लांटिंग लाइंस। ठीक है, ये वापस वही एक दूसरे के इक्वल चल रही है बराबर, उन्हें क्या बोलेंगे, पैरेलल लाइंस। और ये कौन सी हो गई, रे। ठीक है, जिसका स्टार्टिंग पॉइंट फिक्स है बट एंडिंग पॉइंट फिक्स नहीं है। ठीक है, write the angle of type which is between the hands of clock. आप प्रोटेक्टर से इसको नाप के जब देखेंगे तो ये अराउंड 130 डिग्री का आपका एंगल आ रहा है। 130 डिग्री का एंगल कौन सा होता है, ऑब्ट्यूज। ठीक है, तो ये कौन सा एंगल हो जाएगा, obtuse. Okay, look at the figure and filling the blanks. यहाँ पे एक पिक्चर बना हुआ है, आपको उसके अकॉर्डिंगली फिलिंग द ब्लैंक्स को बताना है। The arms of the angle are, कौन कौन से हैं इसमें, दो लाइंस, सी बी या फिर बी सी और ए बी। ठीक है, कौन सी लाइन हो गई दो, ए बी और बी सी। ठीक है, the vertex of the angle, vertex beach joint का है बी, तो ये क्या हो गया, vertex. Symbol of an angle is, क्या है इसका पूरा नाम, ए बी और सी, तो ये क्या बन जाएगा, एंगल ए बी सी। ठीक है, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या करना है, measure the following angles with the help of the protractor. Protractor से आपको इनको नाप के और ये कितने डिग्री के हैं वो आपको इसमें लिखने हैं। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन आप अपनी बुक में ही करना, बाकी सारे को, ये वाला और सेकंड वाला क्वेश्चन आप बुक में करना, बाकी फर्स्ट और थर्ड क्वेश्चन आपको कॉपी में भी करना है। ठीक है, नेक्स्ट है multiple choice question. Value of an angle when an hour and clock is on six and minute hand the clock is on twelve. जब एक हैंड ट्वेल्व पर और एक हैंड सिक्स पर पूरा स्ट्रेट बन रहा है तो ये कौन सा एंगल हो गया? 180 degree. Protractor is having half circle shape which can measure from up to. Protractor की जो शेप होती है उससे हम कितने एंगल्स नाप सकते हैं? मोस्टली मेनली हाईएस्ट 180 डिग्री के, ठीक है। When the clock hands on three and twelve then what is the value of angle between them. एक एक नंबर थ्री पे होगा यहाँ पे और एक नंबर ट्वेल्व पे होगा, तो ये कौन सा एंगल बन गया? 90 डिग्री का एंगल बना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many right angle will make a straight line angle. Straight line angle के लिए कितने राइट एंगल होंगे? 180 डिग्री का स्ट्रेट होता है तो उसमें कितने 90 डिग्री के एंगल हो जाएँगे? टू, ठीक है। यहाँ तक हम इस क्लास में कर रहे हैं, आगे के हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Okay, bye.